श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। देखिए, हम सभी जानते हैं कि आज 12 अगस्त शनिवार का दिन है और आज सावन मास के पवित्र महीने की अधिक मास की एकादशी तिथि है। उन्नीस साल बाद ये एकादशी बहुत ही शुभ और दुर्लभ योग में आई है। देखो, उन्नीस साल बाद सावन में अधिक मास लगा हुआ है और ये अधिक मास की एकादशी आखिरी एकादशी है और ये शनिवार के दिन है। तो बहुत ही shubh yog के साथ ये एकादशी आई है और इसीलिए आज के दिन पर आपको बहुत ही आसान से उपाय करना है जो आपकी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए है। देखो, आज के इस वीडियो में हम आपको तीन महा उपाय बताएंगे। तीनों में से जो उपाय आपको आज एकादशी पर करना है, जो इच्छा हो वो आप कर लेना, जो आपको आसान लगे वो आप कर लेना। देखो, तीन में से सबसे पहला जो उपाय होगा, विशेषकर इतना गजब का उपाय है कि आपके जीवन में अगर धन की समस्या है तो आपको ये उपाय करना ही करना चाहिए। बहुत ही प्यारा सा उपाय है, ठीक है। दूसरा जो उपाय होगा वो आपको करना है 108 वाला उपाय। ये भी आपकी समस्त इच्छाओं की परिपूर्ति के लिए है। और तीसरा जो उपाय है, विशेष अगर आपके जीवन में समस्या है तो चौमुखी दीपक का उपाय होने वाला है। तो तीन महा उपाय के बारे में हम बात करेंगे जो कि आपके जीवन की सारी समस्त परेशानियों को दूर करेगा। ये सारे उपाय पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखें। देखिए, तीन प्यारे से उपाय के बारे में हम बात कर रहे हैं। सबसे पहला जो उपाय होगा वो मनोकामना पूर्ति का होगा। देखो, यदि आपका कोई भी काम पूर्ण नहीं होता है, बहुत सारे लोग रहते हैं ना कि कुछ काम चालू करते हैं और वो परिपूर्ण ही नहीं हो पाता है, यानी कि काम सफल ही नहीं हो पाता, तो उन लोगों को ये उपाय करना चाहिए। बहुत सारे के जो लक रहते हैं वो ख़राब रहते हैं कि वो कोई भी काम करते हैं उसमें वो सक्सेस हो ही नहीं पाते हैं, तो उन लोगों को ये उपाय करना चाहिए। जो बच्चे हैं जिनके जीवन में कोई काम अटक रहा है, कोई परीक्षा देने वाले हैं वो और उसमें वो पास नहीं हो पा रहे हैं, तो उन लोगों को ये उपाय करना चाहिए। जो एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, उन लोगों को भी ये उपाय करना चाहिए। या आपके जीवन में कोई भी काम अटक रहा है, संतान संबंधित कोई परेशानियां हैं, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। धन संबंधित कोई परेशानियां हैं तो ये उपाय करना चाहिए। इस उपाय को बिल्कुल ध्यान से समझना। देखो, सबसे पहले जान लीजिए कि इस उपाय को करने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ लेना है। आपको लेना है पांच बेलपत्र, कम से कम पांच बेलपत्र आपको लेना है, ठीक है। देखो, बेलपत्र अगर नहीं है आपके पास, सावन का महीना चल रहा है, हो सकता है बेलपत्र के वृक्ष में आपको बेलपत्र नहीं मिले, तो आप क्या करना, भगवान शिव के चढ़े हुए बेलपत्र लेकर के आना, शुद्ध जल से धोना और उनका उपयोग आप कर सकते हैं। पांच बेलपत्र ले लिए।
साथ में आपको लेना है लाल चंदन, ठीक है। लाल चंदन भी एक चुटकी लाल चंदन लेना है, ज़्यादा चंदन आपको नहीं लेना है, ठीक है। साथ में लेना है चावल के दाने। चावल के दाने आप 11 ले लीजिए, गिनना नहीं है, 11 से ज़्यादा ही लेना, जितने भी आप ले लें, थोड़े से एक चुटकी आप चावल के दाने ले लेना। और चावल के दाने जो होंगे वो खंडित नहीं होने चाहिए, ठीक है। अब इस उपाय को समझना। साथ में लेना है तांबे के पात्र के अंदर जल। ये चारों सामग्री लेकर के आपको आज एकादशी जो है आपको जाना है भगवान शिव के मंदिर में। अब समझना इस उपाय को। देखो, देखो सबसे पहले आप महादेव के मंदिर में जाएंगे तो आपको एक लोटा जल जो आपके पास है वो सबसे पहले श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आप बिल्कुल पतली धारा से आपको अर्पित कर देना है, ठीक है। अर्पित कर दिया, उसके बाद आपको क्या करना है देखो समझना। आपने जो 5 बेलपत्र लिए, कम से कम 5 लेना, 7 भी ले सकते हैं, 11 भी ले सकते हैं, 9 भी ले सकते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एक बेलपत्र, फिर उसके बाद एक बेलपत्र। देखो वीडियो के अंदर एक फूल सा बन गया ना, वीडियो के अंदर देखो बताने का प्रयास करो, 5 बेलपत्र का उपयोग करा है तो एक फूल की आकृति का बन चुका है, ठीक है। ये इनकी जो डंडी है आपस में आपको मिला देनी है, ठीक है। आपको इसमें कोई धागा वागा नहीं बांधना है, सूती धागा नहीं बांधना है, बस ऐसे ही फूल के रूप में आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। ठीक है, कमल की आकृति का बन गया है। अब आपको क्या करना है, एक फूल की आकृति का बन गया है। अब आपको क्या करना है, इसे उल्टे हाथ में पकड़ना है और उसके बाद सीधे हाथ से जो आप लाल चंदन लेकर के आए हैं, लाल चंदन के अंदर थोड़ा सा जल मिला करके उस लाल चंदन से छींटे आपको करना है। ये जो कमल का फूल है ना, इसके ऊपर जो फूल बनाया है ना आपने, इसके ऊपर इसका छिड़काव करना है, ठीक है। अब जो चावल लाए हैं, चावल भी आपको इसके ऊपर छिड़काव करना है, चावल का भी, ठीक है। अब आपको ये सीधे हाथ में पकड़ना है। उसके बाद, उसके बाद आपको क्या करना है, सीधे हाथ से ये भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है। आ गई आपको बात समझ में। बहुत ही प्यारा सा उपाय है जिसे आप अर्पित करेंगे, आपकी जो भी इच्छा है, जो भी मनोकामना है वो बोल देना। जो भी कोई काम अटक रहा है वो काम आपका परिपूर्ण हो जाए। जो अटक रहा है काम, वो आपको सोचना है कि ये काम मेरा अटक जाता है बार बार, मुझे सक्सेस नहीं मिल पा रही है, महादेव आपकी कृपा से मेरे जीवन के सारे संकट जो हैं वो दूर हो जाएं, ऐसी कामना करते हुए ये पहला उपाय आपको करना है। नया उपाय है, हर कोई ये उपाय कर सकता है, बहुत ही आसान सा उपाय है। तो ये हो गया पहला उपाय। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। देखो सावन का पवित्र महीना चल रहा है, अधिक मास चल रहा है और अधिक मास में 108 वाला उपाय अगर आपने अभी तक नहीं करा है तो ये sawan ki ekadashi पर आपको करना है। 108 वाला, देखो 108 कोई भी चीज़ आप चढ़ा सकते हैं, बस खंडित चीज़ें नहीं होनी चाहिए। 108 में क्या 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 चढ़ा सकते हैं समझा समझना। 108 काले तिल के दाने भी ले सकते हैं, ठीक है। देखो काले तिल के दाने लोगे तो सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि काले तिल, देखो आज शनिवार का दिन है, साथ में है आज एकादशी, ठीक है। एकादशी के दिन यानी कि भगवान विष्णु का दिन है और भगवान विष्णु को काले तिल बहुत प्रिय है। और काले तिल जो हैं वो भगवान शिव को भी प्रिय हैं और काले तिल शनिदेव को भी प्रिय हैं। और शनिवार के दिन काले तिल अर्पित करने का तो विशेष उपाय बताया जाता है जीवन के समस्त कर्जों की परेशानियों को दूर करने के लिए, कोई भी समस्या है उसे दूर करने के लिए। यदि आपकी कई दिनों से इच्छा परिपूर्ण नहीं हो रही है तो ये सावन का ये उपाय आपको करना है। देखो, 108 काले तिल के दाने भी ले सकते हैं, 108 हरे मूंग के दाने भी ले सकते हैं, 108 चावल के दाने भी ले सकते हैं। देखो, आज भले एकादशी हो लेकिन चावल आप भगवान को अर्पित कर सकते हैं, उसमें कोई दोष आपको नहीं लगता है। केवल आपको एकादशी के दिन चावल का ग्रहण आपको नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तांबे के पात्र के अंदर जल लेकर के जाना और 108 कोई भी चीज़ लेकर के जाना। लेकिन अगर आप आज के दिन शनिवार का दिन है और एकादशी है तो योग जो है उस अनुसार अगर आप काले तिल ले जाते हैं तो सर्वश्रेष्ठ रहता है, ठीक है। क्या करना है, भगवान शिव के मंदिर में जाना, सुबह से लेकर के शाम तक कभी भी जा सकते हो। तांबे के पात्र से एक लोटा जल अर्पित करना, फिर उसके बाद 108 चीज़ें जो हैं अपनी हथेली में रखना और हथेली से ही आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है 108 चीज़ें, ठीक है, एक साथ अर्पित करना। यकीन मानिए आपकी जो भी इच्छा है वो जल्द से जल्द परिपूर्ण हो जाएगी। ये उपाय भी आज के दिन आप कर सकते हैं। देखिए, अब हम बात कर लेते हैं अंतिम उपाय की, तीसरे उपाय की। बहुत ही प्यारा सा उपाय है। अगर आपकी कोई भी समस्या हो, कोई विषम परिस्थिति ऐसी फंस ग-, फंस गई है जीवन में कि आप उससे बाहर ही नहीं आ रहे हैं, ठीक है, आप सोच रहे हैं कि ये परेशानी मेरे जीवन से दूर हो जाए, आप चाहते हैं कि मेरे जीवन में ऐसी परेशानी बार-बार ना आए, चाहे वो रोग से जुड़ी हुई हो, चाहे धन संबंधित से हो, चाहे संतान से जुड़ी कोई परेशानियां हो, तो ये सारी परेशानियां, चाहे कोई आपको परेशान कर रहा हो, तो ये, ये उपाय आपके लिए है। देखो, आपको क्या करना है समझना। स्क्रीन पर आपको क्या दिख रहा है, दीपक। आप दीपक आटे का भी ले सकते हो, माटी का भी ले सकते हो। आटे का दीपक बना रहे हो तो बिना नमक का आटा मलना और एक दीपक तैयार कर लेना। दीपक के अंदर 4 बाती होनी चाहिए, ठीक है, लंबी बाती होनी चाहिए, ठीक है। और दीपक के अंदर आपको भरना है सरसों का तेल। बहुत ध्यान से समझना, घी नहीं भरना है, सरसों का तेल भरना है, ठीक है। अब जो भी व्यक्ति जिसको भी कोई समस्या है वो समस्या बोल करके, ठीक है, ये दीपक जो है ले जाना है आपको कहाँ पर, महादेव के मंदिर में। बहुत ध्यान से समझना। अब आपको क्या करना है, आज ही के दिन शनिवार के दिन सुबह से लेकर के रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। जब भीड़ कम हो मंदिर में तब भी आप ये उपाय कर सकते हैं। आपको क्या करना है, भगवान शिव के मंदिर में जाना है और मंदिर की जो चौखट होती है ना, चौखट के बीचों बीच ये दीपक रखना है और दीपक की चारों बाती आपको जला देना है। अब देखिए, अब आप सोचेंगे कि हम बीच में कैसे रख सकते हैं, हम, अ, लोगों को परेशानी होगी या लोग गिरा सकते हैं दीपक को या दीपक बुझ सकता है या कुछ भी हो, तो इसीलिए आपको बोल रहे हैं थोड़ा सा ही तेल डालना, सरसों का तेल, लेकिन आपका दीपक वहीं पर होना चाहिए। देखो, क्रिया को क्रिया के अनुसार ही करना पड़ेगा, तो इसीलिए आपको ये दीपक रखना है।
आपके जीवन में कोई भी परेशानियां हो निश्चित ही इस उपाय से दूर हो जाएगी। आपकी परेशानी बोलना, महादेव को बोलना और वहीं पर भले खड़े रहना, लेकिन दीपक को आपको चौखट के बीचों बीच में रखना है। देखो, कहने को तो सीधे भी रख सकते थे, लेफ्ट भी रख सकते थे, लेकिन नहीं, यहाँ पर ऐसा आपको नहीं करना है। बीचों बीच मध्य में आपको रखना है। आपकी समस्या बोलनी है। थोड़ा भले 5 मिनट जले या 2 मिनट जले, उससे कोई मतलब नहीं है। आपको क्रिया, क्रिया के अनुसार ही करना है। तो इस प्रकार से आपको ये क्रिया करनी है। बहुत ही प्यारा सा उपाय है, ज़रूर आप इस उपाय को करना। तो आज के इस वीडियो में 3 महा उपाय बताए हैं, तीनों सर्वश्रेष्ठ उपाय हैं। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।